Hello everyone, this is Diva. Welcome और welcome back to your channel art with Deva. पहले तो मेरे तरफ से आप सभी को दुर्गाष्टमी, Navratri, Durga पूजा सबके ढेर सारे शुभकामनाएं। आप सबके लिए ये वाला जो फेस्टिवल सीजन है ना, ढेर सारा खुशियाँ लेके आए। सो चलिए इसी खुशी के साथ ये वाला वीडियो शुरू करते हैं। अगर दो हफ्ते पहले की वीडियो आपको याद है तो आपको ये याद होगा मैंने वहाँ पे कमिटमेंट किया था आपके साथ कि इस बार हम सारे DIYs खुद क्रिएट करेंगे, अगर हो सके सारे एसेसरीज भी हम खुद क्रिएट करेंगे जो कि हम आ, आगे जाकर आउटफिट के साथ स्टाइल करने वाले हैं। बट उतना टाइम नहीं था, मैं जितने सारे प्लान करके रखी थी उतने सारे वीडियोस नहीं बना पाई, बट मैं ट्राई करूँगी ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपके लिए अपलोड करूँ। सो, ये वाला जो वीडियो है ना, खास करके Handmade Jewellery के ऊपर है, क्योंकि हम सबको पता है फेस्टिवल सीजन एक ऐसा टाइम है जिस टाइम पे हम हमेशा कुछ नया पहनते हैं, उसके साथ कुछ ना कुछ एसेसरी स्टाइल करते हैं एंड सबके प्रेफरेंस अलग होते हैं आउटफिट की। सो, बस मैं कुछ छोटे छोटे आइडियाज़ आपके साथ शेयर करूंगी जो आप खुद बना के अपने लहंगा, साड़ीज़ या फिर अपने इंडो वेस्टर्न ड्रेस के साथ कैरी कर सकते हो। सो सो आई थिंक ये वाला वीडियो काफ़ी सिंपल होने वाला है और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो, आज के वीडियो मोर ओवर ज्वेलरी के ऊपर है। सो, वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं, बट उससे पहले बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है मेरे तरफ से, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या फिर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो ये जो रेड वाला बटन है प्लीज़ इसको अभी के अभी ग्रे बना दीजिए एंड साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं चाहती हूँ जब भी मैं वीडियो डालूँ तुरंत ही आपके पास पहुँच जाऊँ। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो कैसा लगा वो मुझे बाद में ज़रूर बताइएगा।
ऑनेस्ट बोलती हूँ, ये वाला डेकोपेज पेपर इतना सुंदर था, इसे देखने के बाद मैं तो एक दो DIYs ऐसे ही बना दिया, मतलब एक दो दिन के अंदर अंदर। एंड इसे देखने के बाद मैं तो ये प्लान कर चुकी थी इसके साथ मैं ज्वेलरी बनाने वाली हूँ। एनीवे यहाँ मैं दुर्गा माँ के फेस clay के ऊपर स्टिक करने वाली थी, सो इसीलिए मैं यहाँ मोल्डेड clay ले रही हूँ। आप इसके जगह किसी भी एड्रा clay ले सकते हो। सो clay को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने प्रॉपरली इसे रोल कर दिया और रोलिंग पिन के हेल्प से। अब बस एक चीज़ का ध्यान दीजिए, जब भी आप clay रोल करते हो तो अच्छे से टैल्कम पाउडर लगा लीजिए, क्योंकि नहीं तो ये स्टिक हो जाएगा। तो अभी मैं जो दुर्गा माँ के फेस वाला पार्ट है इसको इसके ऊपर रख के प्रॉपरली मार्क कर दूंगी, क्योंकि मुझे clay को उस हिसाब से कट करना है।
ओके, अभी ये जो पेंसिल के लाइन आप देख रहे हो इसे मैं कट करके निकाल दूंगी, जो एक्स्ट्रा है एजेस से उसको मैं निकाल दूंगी अभी। सो, कट करने के लिए आप Clay कटर ले सकते हो या फिर आप पलेट नाइफ के हेल्प से भी कट कर सकते हो। मैं कट करने के लिए ये वाला Clay टूल ले रही हूँ एंड इसे कट करने के बाद आप इसे अच्छे से ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। ये प्रॉपरली ड्राई होने में half an hour to one hour he time लेता है। एंड इसे कट करने के बाद ये जो इतने सारे Clay साइड से निकल के आ गए, मेरे दिमाग में बस यही चल रहा था कि इतने सारे Clay मैं कैसे वेस्ट कर दूँ। तो दिमाग में आया आगे जाके मुझे रेडीमेड बीड्स यूज़ करना है, क्यों ना मैं इससे यूज़ कर लूँ। सो, इसीलिए मैं इसको प्रॉपरली रोल बना के बीड्स बनाने के लिए सोचा एंड ये सच में बहुत ही इजीली एंड एफर्टलेसली बन के तैयार भी हो गया। एंड खुशी तो इस बात की थी कि चलो ये सारे Clay को मैंने यहाँ यूज़ कर लिया एंड कुछ नया भी ट्राई किया। तो इसे मैं बनाने के बाद इसे भी ड्राई होने के लिए कुछ देर छोड़ रखी थी। अभी इसे प्रॉपरली ड्राई कर लीजिए, इसके बाद हम अप्लाई करेंगे इसके ऊपर बहुत सारे कलर्स। ये ड्राई भी हो चुका है प्रॉपरली एंड इसको अभी मैं पास से दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल ही हार्ड हो चुकी है। एंड now it's time मैं करूँगी इसके ऊपर डेकोपस। बट ये थॉट रैंडमली ऐसे मेरे दिमाग में आया था, सो मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थी कि एक्चुअली में ये वाला प्रोजेक्ट किस तरह निकल के आएगा। सो एनीवे उसे तो हम आगे चल के देखेंगे। अभी मैं Clay के ऊपर लगा रही हूँ डेकोपस ग्लू। मैं यहाँ ले रही हूँ डेको मैजिक। आप किसी भी तरह के डेकोपस ग्लू ले सकते हो। डेकोपस ग्लू को अच्छे से स्प्रेड करने के बाद मैं ये वाला जो पेपर है इसके ऊपर रख रही हूँ एंड इसे रिंकल्स फ्री बनाने के लिए आप ड्राई ब्रश यूज़ कर सकते हो। सो, एक बार ये अच्छे से स्टिक हो जाए, आप डेकोपस ग्लू का और एक कोट इसके ऊपर तुरंत ही अप्लाई कर दीजिए एंड इसे प्रॉपरली अभी ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। तो ये जो Clay बिट्स है ये भी ऑलरेडी ड्राई हो चुकी है। हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे कलर्स। कलर्स आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हो क्योंकि यहाँ आपको फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप अपने साड़ी या फिर अपने ड्रेस, लहंगा, अपने ब्लाउज़ या फिर स्कर्ट्स के साथ मैच करके कलर्स अप्लाई कर सकते हो। बट मेरे दिमाग में ये था कि उस तरह मैं कलर अप्लाई करूँ कि मेरे थीम से भी मैच हो जाए। तो मैं ले रही हूँ ये तीन basic sets, yellow, red and white colour. हाँ, और एक बात, कलर करने के लिए आप acrylic colour as well as chalk paint use कर सकते हो। एंड ये ड्राई होने के बाद आप इसके ऊपर वर्निश का एक कोट डाल सकते हो। अगर आपको ग्लेज चाहिए या फिर आपको कलर प्रोटेक्ट करना है तो आप यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप वर्निश वाला पार्ट स्किप कर सकते हो। मैंने भी यहाँ सिंपली कलर लगा के इसे छोड़ रखा था एंड ये ड्राई होने के बाद मैं इसे डायरेक्टली ही यूज़ करूँगी।
ये जो ब्लैक एंड वाइट कलर के वुल्स मैं ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से कलर चूज़ करके ले सकते हो। ये सबसे सस्ता आएगा, अगर आप चाहो तो ये रेडीमेड भी अवेलेबल है जिससे आप पेंडेंट को डायरेक्टली हैंग कर सकते हो। अभी ये जो सारे बिट्स है इसको मैं इंसर्ट करूँगी। सो, इस तरह आप सुई धागा के हेल्प से बहुत ही इजीली इंसर्ट कर सकते हो। एंड ये जो वुडन बिट्स आप देख रहे हो ये ऑलरेडी मेरे पास था, सो मुझे लगा कि ये थीम के साथ मैच हो रहा है, सो इसीलिए बीच बीच में मैं इसे भी इंसर्ट कर रही हूँ। बस ये तैयार हो गया। इसके बाद हमें चाहिए कुछ आई पिन्स एंड जंप रिंग्स। ये आपको किसी भी स्टेशनरी शॉप या फिर ऑनलाइन मिल जाएगा। अगर आप इसे लोकली खरीदते हो तो बहुत ही ज़्यादा सस्ते प्राइस पे आपको मिल जाएगा। ऑनलाइन भी ये काफ़ी रिजनेबल प्राइस पे अवेलेबल है। अभी ये clay के साइड एजेस पे मैं लगा रही हूँ गोल्डन एक्रिलिक कलर। आप चाहो तो वैसे भी छोड़ सकते हो, नहीं तो आप इस जगह पे वाइट एक्रिलिक कलर भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं इस तरह इसे डाल रही हूँ एंड इसे स्टिक करने के लिए मैं यहाँ सुपर ग्लू यूज़ कर रही हूँ। अगर आप इसे ख़रीदना नहीं चाहते हो तो कोई बात नहीं, आप वो इसको डायरेक्टली स्टिक कर सकते हो। clay के बैक साइड में ये भी स्टिक हो जाएगा। एंड ये जो पिन है इसे स्टिक करने के बाद आ, मैं इसके ऊपर कैनवास को छोटे से टुकड़े में कट करके डाल रही हूँ। आप चाहो तो किसी भी थिक Fabric आप इसके ऊपर डाल सकते हो एंड इसीलिए मैं डाल रही हूँ ताकि हमारे स्किन के ऊपर ये ना लगे। सो, इसके साथ साथ ये वाला DIY बिल्कुल ही तैयार है एंड बीड्स डाल के मैंने इसे एक एडजस्टेबल नेकलेस बना लिया। चलिए इसका अभी फाइनल आउटलुक हम देखते हैं। ये वाला आइडिया रैंडमली ऐसे मेरे दिमाग में आया था सच में। अगर आपको पसंद आया तो ज़रूर मुझे बताइएगा। और देखिए ये था इसका फाइनल आउटलुक। मुझे इस टाइप की ट्रेडिशनल ज्वेलरीज बहुत पसंद है। अगर आपको पसंद है तो इस वाले Navratri या फिर Diwali पे इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये सेकेंड DIY मैं शुरू करूंगी कुछ लेफ्ट ओवर Fabric के साथ। तो ऑलरेडी आपको पता होगा इस Fabric को मैं कहाँ से उठा उठा के ले रही हूँ। तो आप किसी भी तरह के Fabric यहाँ यूज़ कर सकते हो। आपके पास जितने सारे पुराने कपड़े हैं आप निकाल लीजिए और ढूंढ लीजिए आपके आउटफिट के साथ क्या मैच होने वाला है। सो आप उसको उठा के अपने DIYs खुद तैयार कर सकते हो। इस बार हम तैयार करेंगे Fabric bangles. उसके लिए हमें चाहिए ऑब्वियसली कुछ पुराने बैंगल्स जो आपके घर में ऑलरेडी है। अभी बैंगल्स के ऊपर हम स्टिक करेंगे Fabric को। तो Fabric को आप कट कर लीजिए अपने बैंगल्स के विड्थ के हिसाब से। जितने आपके बैंगल्स के विड्थ थे थोड़ा सा साइड से मार्जिन छोड़ के आप कट कर लीजिए, क्योंकि हमें अंदर की तरफ इसे फिर से स्टिक करना है। एंड स्टिक करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Fabric ग्लू। लास्ट ईयर भी एक वीडियो में आपके साथ शेयर करी थी करवा चौथ के लिए, वहाँ पे मैंने यूज़ किया था रिबन्स, गोटापत्ती, ये सारी चीज़। बट इस बार मेरे दिमाग में आया क्यों ना जितने सारे Fabric हमारे घर पे पड़े हुए हैं उसे यूज़ किया जाए। जैसे कि हम सबको पता है Navratri तो ऑलरेडी शुरू हो चुकी है एंड लास्ट मोमेंट में हम वो तैयार कर सकते हैं जिसके मटेरियल्स हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल हो। एंड उसमें से एक है पुराने कपड़े। तो एनी वे ग्लू लगाने के बाद इसे ड्राई होने के लिए मैं कुछ देर छोड़ रखी थी एंड उसके बाद जो एक्स्ट्रा Fabric है इसे मैं कट करके यहाँ निकाल रही हूँ।
तो देखिए सारे बैंगल्स बिल्कुल ही बन के तैयार है। अभी इसके ऊपर हम एक्रिलिक कलर से कुछ पेंट करेंगे। आप चाहो तो Fabric कलर यूज़ कर सकते हो, बट चॉक पेंट यहाँ मत यूज़ कीजिएगा। सो एक्रिलिक कलर के हेल्प से आप कुछ भी डिज़ाइन डाल सकते हो। मैं यहाँ पेंट करने के लिए जीरो नंबर के पेंट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। यहाँ मैं सारे बैंगल्स को बहुत ही ट्रेडिशनल वे में पेंट करने वाली हूँ, बट सारे पैटर्न्स को मैं बहुत ही सिंपल रखी हूँ ताकि हर कोई इसे ट्राई कर सके। एंड हाँ, और एक बात, अगर आपके पास प्लेन Fabric है then आप इसके ऊपर ड्रॉ कर सकते हो। अगर आपके पास प्रिंटेड Fabric है then बस आप आ, पुराने बैंगल्स के ऊपर उसे स्टिक कर लीजिए एंड वो बिल्कुल ही तैयार हो जाएगा। बट ये आपके ऊपर है, अपने आउटफिट के साथ कौन सा वाला Fabric अच्छे से मैच होगा ये आपको चूज़ करना है। आप सबको तो पता ही है मुझे ट्रेडिशनल डिज़ाइंस कितना पसंद है एंड uh, मैं एथनिक स्टाइल्स ज़्यादा प्रीफर करती हूँ। उसके साथ मैं इजीली कैरी कर सकती हूँ एंड किसी भी तरह के इंडो वेस्टर्न ड्रेस के साथ भी ये बहुत ही अच्छे से जाएगा। सो इसे मैं अभी तैयार कर रही हूँ। आप इसे Navratri, Durga Puja, Diwali एंड साल के किसी भी और अदर ओकेजन पे आप इसे ट्राई कर सकते हो। अभी सारे बैंगल्स के ऊपर मैं कलर डाल चुकी हूँ। जो भी डिज़ाइंस मुझे पुट करना था मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। इसका जो क्लोजर लुक है मैं आपको दिखा देती हूँ। अगर आप सेम फॉलो करना चाहते हो तो आप इजीली कर सकते हो। अगर आपको पसंद है then आप इसके ऊपर स्टोन्स या बीड्स यूज़ कर सकते हो, बट मैं इसे ऐसे ही छोड़ रही हूँ क्योंकि इसके साथ अभी मैं अटैच करूँगी ये वाला गोल्डन घुंघरूस जो मैंने लिया था ऑनलाइन एंड मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि मुझे घुंघरूस बहुत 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 पसंद है। सो, पहले से मैं ये प्लान करके रखी थी इस बार जो भी एसेसरीज मैं क्रिएट करूँगी उसके साथ मैं ये वाला घुंघरूस को ज़रूर अटैच करूँगी। सो, यहाँ मैं सुई धागा के हेल्प से इसे अटैच कर रही हूँ। बहुत ढूंढने के बाद भी मुझे ब्लैक कलर के थ्रेड नहीं मिला, सो मैं यहाँ ब्लू कलर के साथ काम कर रही हूँ। बट ये वाला गलती बिल्कुल मत कीजिएगा, Fabric के साथ मैच करके ही आप थ्रेड चूज कीजिएगा। एंड देखिए सारे बैंगल्स के ऊपर मैं घुंघरू आर्ट कर चुकी हूँ। सच में आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा क्योंकि ये वाला DIY मैं बहुत सोचने के बाद फर्स्ट टाइम क्रिएट करी हूँ। सो यस, ये था इसका फाइनल आउटलुक आपके सामने। होप आप सबको भी बहुत ही पसंद आया है एंड आप इसे ट्राई करने वाले हो। चलिए मैं आपको पहन के दिखाती हूँ, बट मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आप किस तरह इसे स्टाइल कर रहे हो वो देखने के लिए। अगर आप इसे तैयार करते हो तो मेरे साथ मेरे इंस्टा हैंडल पे ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरे इंस्टा हैंडल स्क्रीन पे है, अगर आप फॉलो नहीं किए हो तो वहाँ पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। ये वाला DIY हम ट्राई करेंगे clay के साथ जो कि इजीली अवेलेबल है, किसी भी क्राफ्ट स्टोर पे आपको मिल जाएगा एंड मोल्डेड के साथ तो आप सब फैमिलियर हो, सो इसके साथ मैं अभी ट्राई करूँगी इसे।
सो, Clay को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं यहाँ टालकम पाउडर डाल रही हूँ ताकि clay बेस के ऊपर स्टिक ना हो जाए। नेकलेस का जो बीच वाला पोर्शन है ना वो सर्कुलर रखना था मुझे एंड मुझे कुछ कटर की ज़रूरत थी बट मेरे पास नहीं था। बट आप सबको जैसे पता है ईवा कितनी बड़ी जुगाड़ू है। तो साइड में ये टी लाइट जल रही थी तो मुझे लगा इसके हेल्प से मैं काट लेती हूँ। सो, उसको यूज़ करके मैं इस तरह इजीली कट करके निकाल दिया। एंड उसके बाद मैं पेपर एंड पेंसिल के हेल्प से एक टेम्पलेट तैयार कर रही हूँ क्योंकि दोनों साइड की डायमेंशन मुझे सेम रखना था। सो मैं पहले ड्रॉ करके उसे कट कर लिया एंड उसको clay के ऊपर रख के clay को भी उसी शेप पे कट करके निकाल लिया। जिस टाइप के डिज़ाइन आप सर्कुलर शेप के दोनों तरफ पुट कर रहे हो ना, सेम डिज़ाइन में एक छोटा सा पीस कट करके मैं सर्कल के नीचे वाला पोर्शन पे भी हैंग करूँगी। एंड उसके बाद clay ड्राई होने से पहले ही आप ये जो सारे आई पिन से इसके अंदर इंसर्ट कर लीजिए। एंड ये जो आई पिन आप देख रहे हो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, किसी भी क्राफ्ट स्टोर या फिर ऑनलाइन आपको ये मिल जाएगा, बहुत ही रिजनेबल प्राइस पे सारे जगह पे अवेलेबल है। सो एनीवेज सारे आई पिन्स को मैं ऑलरेडी इंसर्ट कर चुकी हूँ। एंड नेकलेस के साथ साथ मैं आपके लिए इयररिंग्स भी यहाँ तैयार करी हूँ, इसे भी मैं बना के ड्राई होने के लिए अभी छोड़ दूंगी। ये अच्छे से ड्राई होना बिल्कुल ही ज़रूरी है, नहीं तो बाद में आई पिन्स निकल आएंगे। एंड उसके बाद हम इसके ऊपर कलर सप्लाई करेंगे। मैं यहाँ ब्लैक, रेड, येलो, वाइट ये सारे कलर्स यूज़ करके इसे कलर कर रही हूँ। एंड डिज़ाइंस काफ़ी सिंपल है, मतलब आप इजीली इसे फॉलो कर सकते हो। स्क्रीन देखिए, मुझे पता है मुझे और ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। बस clay ड्राई होने के बाद एंड डिज़ाइन पुट करने से पहले आप पेंसिल के हेल्प से अच्छे से मार्क कर लीजिए। पेंट करने के लिए आप ज़ीरो या वन नंबर ब्रश यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ज़ीरो नंबर ब्रश। बस सारे कलर्स पुट करने के बाद आप इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दें। मैं भी यहाँ सारे डिज़ाइंस डाल चुकी हूँ एंड सारे डिज़ाइंस को एक दूसरे से डिस्टिंग्विश करने के लिए आ, मतलब आउटलाइंस डालने के लिए मैं यहाँ ब्राउन एक्रिलिक कलर यूज़ कर रही हूँ। एंड इयररिंग्स भी मैं तैयार कर चुकी हूँ। सबके जो पैटर्न है काफ़ी सिंपल है। मैं आपको बाद में इसका क्लोजर लुक दिखा दूंगी, आप इसे इजीली पेंट कर सकते हो।
अभी जितने सारे डिज़ाइंस एंड डिटेलिंग्स ऐड करना था मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ एंड इसको ड्राई होने के लिए मैं काफ़ी देर छोड़ रखी थी। उसके बाद मुझे लगा ब्लैक, रेड ये सारे कलर्स मैं अप्लाई करी हूँ तो क्यों ना इसके ऊपर मैं थोड़ा सा गोल्डन टच दे दूँ, क्योंकि गोल्डन एक्रिलिक कलर से ना वो जो फेस्टिव वाइब से, मतलब आप किसी भी आउटफिट के साथ वेयर करते हो तो उसका लुक अलग तरह की होती है। अभी आई पिन्स को इस तरह प्लायर के हेल्प से ओपन करके इस तरह मैं एक दूसरे के साथ सबको अटैच कर लूँगी। जिस तरह आप स्क्रीन पे देख सकते हो, बहुत ही क्लियरली मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही आसानी से आप इसे अटैच कर सकते हो। एंड नीचे जितने सारे आई पिन्स लगे हुए हैं उसके हेल्प से मैं हैंग करूँगी ये वाला गोल्डन कलर के घुंघरूस, क्योंकि मैं ऑलरेडी बैंगल्स तैयार कर चुकी हूँ एंड वहाँ पे मैं घुंघरूस ऐड कर चुकी हूँ, सो उसके साथ भी मैच हो जाएगा। एंड सच बताऊँ ये वाला DIY तो मैं खुद के लिए तैयार करी हूँ, क्योंकि इस वाले Navratri पे मैं इससे ज़रूर पहनने वाली हूँ। ये मेरे आउटफिट के साथ बहुत ही अच्छे से जाएगा। तो मैं सोच रही थी ब्लैक कलर के साथ कुछ तैयार करूँ, तो ये आपके सामने है। ओके, अभी इसको एक कंप्लीट लुक देने के लिए साइड में मैं, अ, वुल्स ऐड कर रही हूँ। उससे पहले यहाँ देख लीजिए ये वाला जो इयररिंग्स है ये भी बन के तैयार है। एंड आप बताओ इस टाइप के झुमका किसको नहीं पसंद, मुझे भी बहुत पसंद है सच में। एंड इसका लुक तो मेरे एक्सपेक्टेशन से काफ़ी ज़्यादा सही निकल के आई है, सो मैं काफ़ी खुश भी हूँ इस बात पे। सो चलिए, अ, अभी मैं ले रही हूँ ब्लैक कलर के वुल्स, अ, एंड यहाँ पे मैं आई पिन्स ऑलरेडी डाल के रखी हूँ। इसके अंदर मैं इसको इंसर्ट कर लूँगी एंड ये तैयार हो जाएगा। और कुछ करने की ज़रूरत नहीं, अगर आप चाहो तो कुछ बीड्स ऐड कर सकते हो। बस एक चीज़ का ध्यान रखिए, वुल्स इधर उधर ना हो जाए, इसके लिए आप इसके जो एंड वाला पोर्शन है वहाँ पे टाइट सा नट्स बना लीजिए। चलिए इसका जो फाइनल एंड क्लोजर लुक है मैं आपको दिखाती हूँ। बट उससे पहले इयरिंग को कंप्लीट लुक देने के लिए मैं ऐड कर रही हूँ post earring stud which is flat base and सारे साइज अभी बिल्कुल ही कंप्लीट है। अभी साड़ी के साथ इसे वेयर करके भी मैं आपको दिखा रही हूँ। अब Navratri पे लहंगा के साथ भी इसे स्टाइल कर सकते हो। सो, ये था आज के DIY। I hope आप सबको पसंद आया हो, क्योंकि मुझे पता है फेस्टिवल सीजन में अपने खुद के ज्वेलरी खुद कस्टमाइज़ करने में कितना मज़ा है।
तो यही ख़त्म करती हूँ आज के वीडियो। कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। जाने से पहले फिर से याद दिला देती हूँ, अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए देन इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा। एंड हाँ, इसमें से कौन सा वाला DIY आप इस बार ट्राई कर रहे हो मुझे ये भी ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नए कुछ फेस्टिवल कंटेंट्स के साथ। तब तक के लिए take care and have a good day.